है नमस्कार। jharkhand को नया मुख्यमंत्री फरार हेमंत soren फिर से सामने आने के बाद ईडी को रांची में गिरफ्तार कर लिया। तो jharkhand को नया मुख्यमंत्री मिलने वाला है, हालांकि वो मुख्यमंत्री बनेंगे या नहीं अभी भी गड़बड़ है, क्योंकि सबका समर्थन उन्हें प्राप्त नहीं है। लेकिन ये जब फरार हुए थे, दिल्ली से भाग गए थे, एयरपोर्ट पर नज़रें थी तो ये दूसरी गाड़ी से भाग गए थे, 21 घंटा जर्नी किया बाय कार। तो ये जब फरार हेमंत फिर जो रांची आए तो ईडी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। तो हेमंत soren ने champuisoren को क्यों चुना और अपनी पत्नी kalpanasoren को क्यों नहीं चुना, इसके अंदर की कहानी और संपूर्ण ड्रामा, ये भागने से लेकर इनके इस्तीफे तक की, जब इस्तीफा दिया तब तक की अंदर की पूरी सच्ची कहानी जो कोई नहीं बता रहा है, जो कहीं नहीं मिलेगा। यह पूरी ड्रामा क्या हुआ, रात भर ड्रामा हुआ, सवेरे ड्रामा हुआ, ड्रामा क्या हुआ, 30 और 31 तारीख को बहुत बड़ा ड्रामा हुआ। तो देखिए हुआ क्या था, वह युद्ध कैसे हार गया। लेकिन पहले देखिए कि दिन रात चले इस ड्रामे की अंदर की कहानी क्या है, ये भीतर की सच्चाई क्या है। वह ईडी से बचने के लिए दिल्ली से भाग गया, वो भी तौलिया से न चादर से, अपना मुंह ढक कर भाग गया। और दूसरी कार से, अपनी कार से नहीं, वह कार भी बेनामी है, हरियाणा में रजिस्टर्ड है, वो बेनामी कार जिसमें 36 लाख रुपए मिले थे, उसको छोड़कर दूसरी कार से भाग गया, क्योंकि ईडी हवाई अड्डे पर नजर था। तो उन्होंने क्या किया, सड़क मार्ग से भाग गया। और दिल्ली के एक शक्तिशाली व्यक्ति द्वारा सहायता की गई उसको, क्योंकि soren के पास आवश्यक न चतुराई है, न संसाधन है, न पावर है। उनके पास न उतना पावर है, न उतना दिमाग है, न उतना आईक्यू है, न उतनी का रिसोर्स है। तो ये दिल्ली के एक बहुत ही चतुर और चालाक व्यक्ति ने उनकी मदद की कि भाग जाओ। लेकिन भागते समय उन्होंने एक सलाह दिया कि भाई ये हमेशा के लिए ईडी से तुम बच नहीं सकते, जल्द ही तुम्हें पकड़कर गिरफ्तार कर लिया जाएगा, तुम ज्यादा दिन तक बच नहीं सकते। तब अगर तुम भाग गए फिर बाद में तुम्हें पकड़ा गया तो तुम्हारे सामने तीन समस्याएं होगी। jharkhand में राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा और तुम्हारी पार्टी यानी jmm टूट जाएगी और भगोड़ा घोषित होने पर तुम्हें जमानत भी नहीं मिलेगा। तो न जमानत मिलेगा, न तुम्हारी पार्टी बचा रहेगा और न सरकार बचेगा, और वैसे तुम पकड़े ही जाओगे।
तो इसलिए उन्होंने कहा कि ईडी की नज़रों से बचते हुए 21 घंटे तक सड़क मार्ग की यात्रा से वाराणसी और फिर रांची पहुंचो। लेकिन जैसा कि सलाह दिया गया, अगले दिन यानी 31 जनवरी को ईडी के सामने पेश होगा, यह ऐलान कर दो कि मैं भागा नहीं हूं, मैं आया हूं। इस बीच उन्होंने अपने विधायकों के हस्ताक्षर के लिए दस्तावेजों के दो सेट बनाए, दो दो सेट बनाए थे, एक ब्लैंक था और एक में अपनी पत्नी kalpanasoren का, जिसे बाद में उन्होंने champuisoren का नाम लिख दिया था, वह पहले ब्लैंक था। गिरफ्तारी के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया और राज्यपाल को champuisoren का समर्थन वाला चिट्ठी दिया, क्योंकि उनके पत्नी को बनाने के लिए वे रजामंद नहीं थे। कई विधायकों को आपत्ति था कि तुम्हारा उत्तराधिकारी तुम्हारा पत्नी नहीं हो सकता, तो जबरदस्त उन्होंने अपना पत्नी को घोषित करना था, लेकिन आ, उनके पास उपाय नहीं था। उन्हीं के विधायक विद्रोह कर रहे थे, तो उन्होंने champuisoren वाला चिट्ठी, वैसे ब्लैंक था, बाद में लिख दिया था, वही जमा दे दिया। विक्ट्री साइन तो दिखाया, लेकिन हेमंत soren तीन तरह से फेल हुए, एक्चुअली हार गए थे। जितना भी विक्ट्री साइन दिखाए ये हार गए थे। नंबर एक, वह ईडी से भागकर बच नहीं सके, उसे उसका सामना करना पड़ा, ईडी का सामना करना पड़ा। दो, उन्हें ईडी ने पुख्ता सबूतों के साथ गिरफ्तार किया है, वह काफी सम, लंबे समय तक जेल में रहेंगे। और तीन, वह अपनी पत्नी को अगला सीएम नहीं बना सके, जैसा कि उन्होंने पहले से योजना बनाए रखा था। न वह ईडी से भाग सके, न गिरफ्तारी से बच सके, न ही अपनी पत्नी को वह बना सके। लेकिन अब भी कुछ गड़बड़ है, यह champuisoren का फ्यूचर भी गड़बड़ है। शायद jmm तो टूटने वाला है, कांग्रेस भी टूटने वाला है, दोनों ही टूटने वाले हैं। अब देखो वह कितना निराश और डरा हुआ है, यह फ्रस्ट्रेटेड है, बौखला गया है। पहले वह ईडी द्वारा अपनी गिरफ्तारी के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील किया और फिर उच्च न्यायालय से सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय चला गया, हाई कोर्ट से आ, सुप्रीम कोर्ट, और बोला भाई हाई कोर्ट से हम वापस लेते हैं। हाई कोर्ट की सुनवाई हुई नहीं, वह हाई कोर्ट से वापस लेके सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। वह समझ में नहीं आ रहा वह क्या करें, लेकिन उसकी सारी बहादुरी व्यर्थ जाएगी। वह काफी लंबे समय के लिए फंस गया है, लंबा नपेगा। तो jharkhand को नया मुख्यमंत्री मिला कि ये न मालूम नहीं है, क्योंकि champuisoren के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क है। आ, कुछ विधायक उसे भी समर्थन नहीं कर रहे हैं, वह पार्टी भी टूट के कगार पर है, वहाँ कांग्रेस भी कगार पर है। कांग्रेस को टूटना था क्योंकि ये राहुल गांधी यात्रा वहाँ पहुँचने वाले हैं, वही पनौती यात्रा, जब वहाँ पहुंचेगा तो कांग्रेस टूटेगा ही। लेकिन यह जितना भी छटपटाए इनको लंबा जेल जाना पड़ेगा। तो यह था पूरा ड्रामा। और इनका आईक्यू तो उतना ही है। उन्होंने अपने दस्तावेज में फोर्जरी किया, हम्म, मिटा दिया, वाइटनर लगा दिया, केमिकल लगा दिया। इसे इतना दिमाग नहीं है कि यह तो पकड़े पकड़े ही जाएंगे। ये तो और एक सबूत हो गया। जितना गड़बड़ किया वो अलग, और जितना अपने वाइटनर से केमिकल से मिटाकर वो फोर्जरी करते हैं वो अलग। यह तो अलग केस, और भाग गया तो वो अलग केस। ये इसका आईक्यू इतना ही है, ये भी एक पप्पू है, इसका आईक्यू जीरो है। वही आईक्यू जो नीतीश कुमार का था, वो तेजस्वी का था, सब एक ही आईक्यू के लेवल के लोग हैं। तो ये तो लंबे समय के लिए नप जाएंगे, लेकिन अगला नंबर किसका है? कहीं कट्टर ईमानदार दिल्ली के बादशाह का तो नंबर नहीं है। तो फिर मिलेंगे ऐसा और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।